Hello students, welcome back to my channel. आज की video में हम एक प्ले को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है The Hairy Ape. इसको लिखा था अमेरिकन प्ले राइट EugeneO'Neill ने। EugeneO'Neill का अमेरिकन ड्रामा में बहुत बड़ा नाम है, जैसे कि आर्थर मिलर का एंड टेनेसी विलियम्स का। ये अमेरिकन ड्रामा में रियलिज्म को लेकर आए थे। The Hairy Ape इस प्ले को 1922 में पब्लिश किया गया था एंड इसमें भी उन्होंने सोसाइटी की रियलिटी को ही पेश किया है। उन्होंने बताया है कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो जाने से, कैपिटलिज्म या फिर इंडस्ट्रियलाइजेशन आ जाने से जो वर्किंग क्लास है उनकी कंडीशन कितनी डिटीरियोरेट हो गई है। इंडस्ट्रियलाइजेशन आ जाने से वर्किंग क्लास को तो सिर्फ मशीन समझा जाने लगा है, उन्हें बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जाता है एंड कई बार तो उन्हें एनिमल जैसे ट्रीट किया जाता है। इस प्ले के मेन कैरेक्टर yank को भी एक एनिमल समझा जाता है, इसीलिए इस प्ले का नाम रखा है हेरी एप। इसे एट सीन्स में डिवाइड किया गया है। तो आइए अब हम सीन वाइज इस प्ले को पढ़ते हैं। तो पहला सीन स्टार्ट होता है ओशन लाइनर से, जो कि एक बड़ी सी लग्जरियस शिप होती है। तो इस शिप के फ्रंट पार्ट को फोर कैसल कहते हैं, जिसके इंजन रूम में कुछ फायरमैन रहते हैं जिन्हें स्टॉकर्स भी कहा गया है। तो पहले शिप्स वगैरह स्टीम से चलती थी, तो ये स्टॉकर्स उनमें कोल डालने का काम करते थे। तो उस इंजन रूम में बहुत सारे स्टॉकर्स हैं जो कि टर्न बाय टर्न उसमें कोल डालते रहते हैं, जिससे कि शिप चलती रहती है। वो इंजन रूम बहुत फिल्थी एंड सफोकेटेड है। कोल से एंड हीट से वहाँ पे बहुत गर्मी है, जिसकी वजह से उन स्टॉकर्स का कम्प्लेक्शन बहुत डार्क हो गया है। एंड वो जगह थोड़ी टाइट भी है, जिसकी वजह से उन्हें बैंड होकर रहना पड़ता है। तो उनकी फिजिकल ग्रोथ भी रुकी हुई है और उनकी बॉडी पे हेयर ग्रोथ भी ज़्यादा है। तो इन सब फिजिकल फीचर्स की वजह से वो एप जैसे दिखते हैं। एप मतलब मंकी या फिर गोरिल्ला। तो हमारी एवोल्यूशन भी एप से ही हुई है, लेकिन हमारी डेवलपमेंट इतनी तो हुई है कि हम ह्यूमन बींग्स तो हैं, उनकी तो इतनी भी नहीं हो पा रही, वो तो एप जैसे ही लग रहे हैं। तो इंजन में कोल डालने के अलावा उनके पास और कोई काम तो है नहीं, उनको रहना भी वहीं पर होता है, इसीलिए वो एक दूसरे को गालियाँ निकालते हैं, ड्रिंक करते हैं, बहुत शोर मचाते हैं। तो उनका लीडर है yank, जब वो बोलता है सारे चुप हो जाते हैं। फर्स्ट सीन में कोई खास इंसिडेंट नहीं बताया हुआ, सिर्फ इनकी कुछ बातें ही हैं। तो वो वहाँ पे वैसे ही शोर मचा रहे हैं एंड उनमें से एक स्टॉकर गाना गा रहा है कि कोई मेरा वेट कर रही है घर पे। तो yank उसे डांटता है कि हमारा वेट कोई नहीं कर रहा, क्योंकि यही हमारा घर है जहाँ पे हम रहते हैं। तो अब उनमें से ही एक और स्टॉकर आ जाता है जो कि yank के साथ आर्ग्यू करता है, उसका नाम होता है लॉन्ग। वो yank को कहता है कि ये शिप हमारा घर नहीं हो सकती, कैपिटलिज्म आ जाने से हमारी कंडीशन बहुत बुरी हो चुकी है एंड ये शिप उनके लिए हेल है। फिर yank लॉन्ग को कॉन्ट्राडिक्ट करता है, वो कहता है कि इस शिप को हम चलाते हैं, मतलब बेस हम है, तो हम कैपिटलिस्ट क्लास से सुपीरियर हुए क्योंकि उन्हें प्रॉफिट तो हम ही देते हैं, उनकी लग्जरीज का कारण तो हम ही हैं। तो यहाँ पे yank के थ्रू EugeneO'Neill ने मार्क्सिस्ट व्यू पॉइंट को भी रखा है। अब यहाँ पे yank की बात सही है कि अगर बेस स्ट्रॉन्ग है तो ही स्ट्रक्चर को मजबूती मिलती है, लेकिन कैपिटलिस्ट क्लास कभी भी उनको उनका बनता हक नहीं देती। तो यहाँ पे yank गलत फहमी में भी रहता है कि वो कैपिटलिस्ट क्लास से सुपीरियर है।
वो एक इल्यूजन में जी रहा है एंड उसे रियलिटी का नहीं पता। एंड उसे रियलिटी बताता है एक और स्टॉकर जिसका नाम है पैडी। वो yank से पूछता है कि तुम बिलोंगिंगनेस की बात करते हो कि हम लोग यहाँ से बिलोंग करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। वो पुराने ज़माने को याद करता है कि जब वो लोग काम करते थे तो उनकी कितनी रिस्पेक्ट हुआ करती थी। तो वो आज स्लेव्स के जैसे काम नहीं करते थे, वो फ्री होते थे। वो यहाँ पे क्लिपर शिप्स की भी बात करता है जो कि हवा के सहारे चलती थी। उन्हें चलाने के लिए स्किल चाहिए होती थी जो कि उनके पास थी, उनकी बहुत रिस्पेक्ट होती थी तो। लेकिन अब हम स्टॉकर्स हैं, हम इंजन रूम में इस तरह से बंद हैं जैसे ये हमारे लिए केज है एंड हम इसमें कैद एनिमल्स हैं, एप्स हैं। लेकिन फिर से yank पैडी की बात को कॉन्ट्राडिक्ट करता है, कहता है कि मैं यहीं की हवा में सांस लेता हूँ, चाहे ये गंदी है और मैं यहीं पर रहता हूँ तो मैं यहाँ से बिलोंग करता हूँ। वो सोचता है कि मैं एक इंजन की तरह हूँ एंड अगर इंजन ही रुक गया तो सब कुछ रुक जाएगा। तो यहीं पर फर्स्ट सीन ख़त्म हो जाता है एंड इसमें हमें पता चलता है कि yank, पैडी एंड लॉन्ग की थिंकिंग क्या है। तो सीन सेकंड में हमारे पास दो न्यू कैरेक्टर्स हैं, एक तो mildreddouglas है एंड उसकी आंट। मिल्ड्रेड एक मिलीनियर की बेटी है, उसके फादर स्टील के बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं एंड अभी वो अपनी आंट के साथ उसी शिप के डेक पे बैठी है। डेक होता है किसी शिप के सबसे ऊपर वाला कंपार्टमेंट। तो वो बिजनेस क्लास से बिलोंग करती हैं, इसका मतलब है कि वो अरिस्टोक्रेटिक लेडीज़ हैं। ऑल्दो उन्हें वर्किंग क्लास की कंडीशन के बारे में कुछ ज़्यादा पता नहीं होता, लेकिन मिल्ड्रेड इसके बारे में रिसर्च करना चाहती है, जानना चाहती है। तो वो सेकंड इंजीनियर को बुलाती है एंड उसे कहती है कि वो उसे इंजन रूम तक लेके जाए एंड बताए कि स्टॉकर्स एंड वर्कर्स वहाँ पे कैसे रहते हैं या कैसे काम करते हैं। तो सेकंड इंजीनियर आ जाता है एंड वो उसे सबसे पहले उसकी वाइट ड्रेस चेंज करने को कहता है क्योंकि वहाँ पे बहुत ग्रीस एंड डर्ट है तो उसकी ड्रेस गंदी हो सकती है। लेकिन मिल्ड्रेड कहती है कि इसकी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसके पास ऐसी बहुत सारी ड्रेसेस हैं। तो अब वो वर्कर्स के क्वार्टर की तरफ निकल पड़ते हैं एंड ऐसे सेकंड सीन ख़त्म हो जाता है। तो सीन थर्ड में भी इंजन रूम का ही सीन होता है, सभी वर्कर्स लगे होते हैं अपना काम करने के लिए। जब उन्हें विसल दे दी जाती है तो वो स्टार्ट हो जाते हैं एंड फिर रुक जाते हैं। वैसे बीच में उनकी कॉन्वर्जेशन भी होती रहती है। पैडी कहता है कि उसकी बहुत बैक पेन होती है तो yank उसे कहता है कि अब वो बहुत वीक हो चुका है। जब विसल ब्लोअर विसल करता है तो yank को गुस्सा आता है। वो सोचता है कि वो खुद डिसाइड करेगा कि कब काम स्टार्ट करना है एंड कब रुकना है। तो ऐसी बातें वगैरह चलती रहती हैं, लेकिन सभी फायरमैन एकदम से रुक जाती हैं। वो yank के पीछे देखने लगती हैं, उसके पीछे मिल्ड्रेड खड़ी होती है। इस डार्क रूम में उन सभी को वो लाइट के जैसे लग रही थी। मिल्ड्रेड ने कभी इमेजिन भी नहीं किया था कि ऐसी भी कोई जगह हो सकती है। जब वो yank को देखती है तो बेहोश होकर गिर ही जाती है एंड गिरने से पहले कहती है, take me away oh the filthy beast. अब आप देखिए मिल्ड्रेड को भी वो लोग एनिमल जैसे लगे, इसीलिए उसने उन्हें बीस्ट कहा। तो यहाँ पे थर्ड सीन खत्म हो जाता है। अब हम डिस्कस करते हैं फोर्थ सीन। तो यहाँ पे yank रॉडिन्स द थिंकर की पोजीशन में बैठा है। रॉडिन द थिंकर एक फेमस स्कल्पचर है जिसको कि ऑगस्टीन रॉडिन ने बनाया था। तो इस प्ले में दो तीन बार इसका रेफरेंस होता है कि yank इसी पोजीशन में बैठकर कुछ भी सोचता है। तो काम करके अभी सभी वर्कर्स रेस्ट कर रहे हैं। वो yank को ऐसे बैठा देखकर पूछते हैं कि इसे क्या हुआ। पैडी तो उसके साथ मजाक भी करता है कि इसे शायद मिल्ड्रेड से प्यार हो गया है। तो yank बोलता है कि मुझे प्यार नहीं, उससे नफरत हो गई है कि उसने मेरी इंसल्ट कैसे की। फिर लॉन्ग आके बताता है कि मिल्ड्रेड एंड सभी इंजीनियर्स ने फायरमैन की इंसल्ट की है एंड वो हमें ऐसे देखने आए थे जैसे जू में कोई एनिमल्स को देखने जाता है। तो अब yank कहता है कि मुझे इस इंसल्ट का बदला लेना है। तो लॉन्ग उसे कहता है कि वो कोर्ट जा सकता है या गवर्नमेंट के पास जा सकता है। yank कहता है कि मुझे किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं, ये बदला मैं खुद लूँगा। उसे बहुत गुस्सा आ रहा होता है एंड वो कहता है कि अगर हम उसे हेयरी एप जैसे लगते हैं तो वो भी एक घोस्ट जैसी लगती है। तो सीन फोर्थ में मेन यही बातें होती हैं। अब हम सीन फिफ्थ को पढ़ते हैं। तो Long and Yank Fifth Avenue में जाते हैं जहाँ पे मिलग्रिड जैसे अमीर लोग रहते हैं। वहाँ की साफ़ सफाई देख के वो लोग अमेज्ड हो जाती हैं। वो कहती हैं कि ये जगह तो इतनी साफ़ है कि यहाँ पर कुछ रख के खाया जा सकता है और वहाँ पे बहुत सारी शॉप्स भी होती हैं, लेकिन उन चीज़ों की प्राइस बहुत हाई होती हैं। फिर वो देखती हैं कि अभी लोग चर्च में जा रहे हैं। yank बताता है कि मैं तो ज़िंदगी में बस एक ही बार चर्च गया था जब छोटा था, अब तो वो सिर्फ स्लेव्स हैं, वो अब कहीं आ जा नहीं सकती। फिर yank कहता है कि हमें यहाँ पे बदला लेना है। तो वो चर्च में से आ रहे लोगों के सामने जाके खड़ा हो जाता है उनका रास्ता रोकने के लिए। तो वो लोग एक्सक्यूज़ मी कह के वहाँ से निकल जाते हैं। फिर वो जानबूझ के उनके बीच में भी बजने की कोशिश करता है, फिर भी वो एक्सक्यूज़ मी कह के चले जाते हैं। वो कई विमेन पे भी कमेंट पास करता है, लेकिन वो भी उसकी बात इग्नोर कर देती हैं। तो उसे उनसे फाइट करने का कोई भी मौका नहीं मिल पा रहा था। फिर यहाँ वहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स भी देखता है एंड उनमें लगी स्टील को देखकर उसे फिर से गुस्सा आने लग जाता है, क्योंकि स्टील को वो मिल्ड्रेड से जोड़ता है। वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लग जाता है कि तुम्हें बनाने वाले हम हैं, हमारे बिना तुम कुछ भी नहीं, तुम बस गार्बेज हो। लेकिन फिर भी कोई उसकी बात नहीं सुनता। तो गुस्से में वो एक मैन को पंच कर देता है। तो वो मैन पुलिस को कॉल कर देता है एंड पुलिस उसे जेल में ले जाती है। तो यहाँ पे सीन फाइव ख़त्म हो जाता है। तो अभी yank जेल में है एंड यहाँ पर भी वो रोडिन्स द थिंकर की पोजीशन में बैठा है। वो अब थोड़ा आउट ऑफ माइंड हो गया है क्योंकि हम उसकी सिचुएशन को समझ सकते हैं। जेल की बाहर स्टील से बनी होती है एंड उसे लगता है कि वो जू में आ गया, लेकिन बाकी इनमेट्स बताती हैं कि ये जेल है। वो सब उससे पूछते हैं कि तुम्हारा यहाँ आने का कारण क्या है। तो फिर yank अपनी स्टोरी उन्हें सुनाता है। उसकी स्टोरी सुनकर सभी अभी ये जानना चाहते थे कि वो कौन लड़की थी जिसने उसे एप कहा था। वो उन्हें बताता है कि उसके नाम के पीछे डगलस पड़ता है। तो वो समझ जाते हैं कि ये तो डगलस की बेटी है जो कि एक स्टील बिजनेसमैन है।
फिर yank मिल्ड्रेड को घोस्ट, गार्बेज और पता नहीं क्या कुछ बोलता है। फिर एक इनमेट न्यूज़पेपर से पढ़ के yank को बताता है कि उसे वॉबलीज के पास जाना चाहिए। ये एक तरह की वर्कर्स ऑर्गेनाइजेशन है जो कि उसकी हेल्प कर सकती है। फिर yank रॉडिंस द थिंकर की पोजीशन में बैठ के इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचने लगता है। इसके बाद फिर से उसे जेल की बार्स दिख जाती हैं और उसे स्टील याद आ जाती है। वो इन बार्स को पकड़ के ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगता है और फिर ऐसे एक बार बेंड भी हो जाती है। तो ये था सीन सिक्स। अब हम पढ़ते हैं सीन सेवन एंड एट जो कि कंबाइंड है। तो जेल से रिलीज़ होकर अब yank I W W यानी कि इंटरनेशनल वर्ल्ड ऑफ वर्कर्स के ऑफिस में जाता है। वो उनसे मेंबरशिप भी ले लेता है एंड उसे उम्मीद होती है कि अब वो मिल्ड्रेड से अपना बदला लेगा। उसे ये गलतफहमी होती है कि ये लोग बदला लेने में उसकी हेल्प करेंगे। उसको लगता है कि ये कोई सीक्रेट एजेंसी है जो कि स्टील फर्म्स को उड़ाने का काम करती है। तो वो सेक्रेटरी से मिलके कहता है कि मुझे इस एजेंसी के सीक्रेट्स बता, किसी के भी सामने डिस्क्लोज नहीं करूँगा। तो सेक्रेटरी को ऐसा लगने लग जाता है कि यह एक पागल है, ये कैसी बातें कर रहा है, ये तो एक वर्कर्स ऑर्गेनाइजेशन है जो कि उनके वेलफेयर के लिए काम करती है, ना कि कोई स्टील फर्म को उड़ाने का काम करती है। फिर उन्हें लगता है कि यह कोई गवर्नमेंट की तरफ से भेजा हुआ जासूस है। वो उसे ब्रेनलेस एप कहते हैं एंड वहाँ से उठाकर बाहर फेंक देते हैं। तो अब वो स्ट्रीट्स में घूमने लग जाता है एंड ऐसे घूमते घूमते वो जू में पहुंच जाता है। तो वहां पे उसे एक एप दिखता है, गोरिल्ला, वो भी रॉडर्स द थिंकर की पोजीशन में बैठा होता है। yank सोचता है कि ये भी मेरे जैसा ही है एंड वो उसे अपनी बातें सुनाना स्टार्ट करता है। वो उसे कहता है कि हम दोनों दिखने में भी एक जैसे हैं एंड कैद भी हैं। तो वो उसे अपना भाई बोलता है। वो उस गोरिल्ला का केज भी खोल देता है ताकि वो उसे हैंडशेक कर सके। फिर गोरिल्ला बाहर आकर yank को अपनी आर्म्स में इतनी जोर से जकड़ता है एंड उसे उठाकर केज में फेंक देता है कि yank की डेथ हो जाती है। और मरते मरते yank बोलता है कि मैं यहाँ से भी बिलोंग नहीं करता। तो ये था इस प्ले का ट्रेजिक एंड। उम्मीद करती हूँ आपको इसकी स्टोरी समझ में आई होगी।